हेलो एवरीवन, आप देख रहे हैं PRAKASH SIR HINDI YouTube channel. इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं दिल्ली पुलिस 2023 की कट ऑफ मार्क्स पर। दोस्तों, दिल्ली पुलिस की जो एग्जाम थी 14 नवंबर से 13 दिसंबर 2023 तक संपन्न हो चुकी है। पेपर्स आपने देख लिए हैं और इसकी 6 दिसंबर 2023 को आंसर की भी जारी कर दी गई है, वो भी आपने देख ली होगी। आंसर की में बहुत से क्वेश्चन गलत माने गए हैं, तो आप उनकी उन क्वेश्चनों के ऑब्जेक्शन लगा सकते हैं। साइट पर जाकर के उनके ऑब्जेक्शन अवश्य लगाएँ, जो कि लगाना अति ज़रूरी है। हम इसमें कट ऑफ मार्क्स पर चर्चा करेंगे कि Physical के लिए किसको तैयारी करनी चाहिए, तैयारी में उसको जुट जाना चाहिए। प्यारे दोस्तों, यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें, बेल आइकन प्रेस कर ऑल पर क्लिक अवश्य कर लें और जितने भी कॉन्टैक्ट में आपके दिल्ली पुलिस के एग्जाम देने वाले कैंडिडेट्स हैं उनके पास आप वीडियो को टेलीग्राम, व्हाट्सएप, फेसबुक के माध्यम से अवश्य भेजें। यदि हम चर्चा करें कि पेपर, पेपरों के लेवल कैसे थे, तो पेपर लेवल के बारे में मैं आपको बताना चाहूँगा कि मॉडरेट थे। दोस्तों, आपको पता ही है कि पेपर को चार भागों में डिवाइड किया गया था। जनरल नॉलेज 50 मार्क्स, जो कि हर स्टूडेंट्स की कहानी बिगाड़ने के अंदर अपनी अहम भूमिका निभाया है। रीजनिंग 25 मार्क्स, मैथ 15 मार्क्स और कंप्यूटर 10 मार्क्स थे। तो यहाँ पर जो रीजनिंग है, मैथ और कंप्यूटर है, इसके जो इस, इसका जो स्कोर है हर कैंडिडेट्स का लगभग समान सा है, 2-4 नंबर का कोई फर्क है। लेकिन जनरल नॉलेज है जो कि 50 मार्क्स था, पेपर 100 मार्क्स का था, इसके अंदर 50 मार्क्स का जीके है। तो दोस्तों, इस प्रकार से 50 मार्क्स का ये मैटर बचता है, लेकिन जो जीके वाला पोर्शन है ये हर किसी कैंडिडेट की कहानी बिगाड़ने के अंदर अपनी अहम भूमिका निभा रहा है। और यहाँ पर इस इन 50 मार्क्स की वजह से, इन जनरल नॉलेज के क्वेश्चनों के और करंट जीके के क्वेश्चनों की वजह से जो स्कोर है कट ऑफ का वो बहुत ही डाउन आता हुआ नज़र मुझे दिखाई दे रहा है। तो आप वीडियो को पूरा अवश्य देखें और कट ऑफ देखें ताकि आपको किसी प्रकार का पछतावा ना हो। यदि इतने मार्क्स आपके बन रहे हैं, जितने तथ्य मुझे मिले हैं, जितने तथ्य मैं जुटाने में कोशिश किया और मिले हैं, उनके आधार पर मैं आपको Physical के लिए कट ऑफ बताऊंगा। तो यदि आपके इतने मार्क्स बन रहे हैं तो अवश्य ही आप Physical की तैयारी में जुट जाए, क्योंकि रिजल्ट बहुत जल्द आने वाला है और उसके तुरंत बाद में Physical भी स्टार्ट हो जाएगा। दोस्तों, इस, इसके अंदर नेगेटिव मार्किंग भी था 0.25 यानी 1/4 इसके अंदर नेगेटिव मार्किंग था। हम 2020 और 2023 की जो वैकेंसी है उन दोनों के ऊपर चर्चा करेंगे। 2020 में 5846 पोस्ट थी और Physical के लिए पास किए गए थे 67,740 यानी 12 गुना यहाँ पर पास किए गए थे। इस प्रकार से 2023 में जो पोस्ट हैं वो 7547 हैं और यदि 12 गुना यहाँ पर Physical के लिए पास किए जाते हैं तो 90,564 2023 की इस दिल्ली पुलिस की वैकेंसी के अंदर Physical के लिए पास किए जाएंगे। तो 90,500 जो चौंसठ लोग हैं इनका Physical होगा। तो मैं 2020 की वैकेंसी के आधार पर जो Physical के लिए कट ऑफ जारी हुई थी उसके आधार पर और पेपर के लेवल के आधार पर मैं आपको अप तथ्यों के आधार पर और अपने अनुमान के आधार पर मैं आपको फिजिकली कट ऑफ बताऊंगा। तो आप यदि इतने मार्क्स आपके बन रहे हैं तो आपको Physical के लिए जुट जाना चाहिए, आपको Physical की तैयारी करनी चाहिए। तो इस वीडियो में अब हम स्टार्ट करते हैं 2020 के 20 में जो Physical के लिए कट ऑफ जारी हुई थी और 2023 में कितनी क्या कट ऑफ रह सकती है Physical के लिए, उसके ऊपर अब हम चर्चा करेंगे। तो आप वीडियो को अंत तक अवश्य देखें। तो यहाँ पर हम देख पाते हैं कि 2020 में जनरल कैटेगरी में मेल के इकसठ पॉइंट तीन एक और फीमेल के अड़तालीस पॉइंट एक नौ Physical के लिए कट ऑफ रही थी। तो यदि हम 2023 में अब चर्चा करें और तथ्यों के आधार पर और पेपर के लेवल के आधार पर देखते हैं तो जनरल कैटेगरी में मेल यदि किसी भी कैंडिडेट के, यदि दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि यदि सत्तावन प्लस मार्क्स हैं तो उसको Physical की तैयारी करनी चाहिए अवश्य जनरल कैटेगरी मेल के। और फीमेल, फीमेल यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि छियालीस प्लस मार्क्स यदि किसी फीमेल के मार्क्स हैं जनरल में तो उसको Physical की तैयारी करनी चाहिए। नेक्स्ट अब हम देखते हैं E W S category. E W S category में मेल इक्यावन पॉइंट सात पाँच और फीमेल तीस मार्क्स थे। तो यहाँ पर अब मेल की 2023 की वैकेंसी के अंदर ई डब्ल्यू एस जो कैटेगरी है इसमें यदि किसी मेल के 48 प्लस मार्क्स हैं तो उसको Physical की तैयारी करनी चाहिए और फीमेल के यदि 40 प्लस मार्क्स हैं तो उस फीमेल को भी Physical की तैयारी करनी चाहिए, वरना आपको फिर बाद में पछतावा हो सकता है। ओबीसी कैटेगरी में 2020 की वैकेंसी में Physical के लिए कट ऑफ रही थी अट्ठावन पॉइंट आठ सात और फीमेल के लिए रही थी चौवालीस पॉइंट जीरो दो। अब 2023 में ओबीसी कैटेगरी में मेल के लिए जिस कैंडिडेट के 55 प्लस मार्क्स हैं उसको Physical की तैयारी करनी चाहिए और फीमेल ओबीसी कैटेगरी के अंदर जिस भी फीमेल के बयालीस प्लस मार्क्स हैं उनको तैयारी अवश्य करनी चाहिए। नेक्स्ट हम चर्चा करते हैं एससी कैटेगरी में 2020 की वैकेंसी में Physical के लिए कट ऑफ थी इक्यावन पॉइंट नौ तीन और फीमेल के लिए थी उनचालीस पॉइंट फोर फोर चार चार। तो अब 2023 में एससी कैटेगरी मेल के लिए मैं आपको बताना चाहूँगा कि एससी कैटेगरी में यदि मेल कैंडिडेट्स के 45 प्लस मार्क्स हैं तो उनको Physical के लिए तैयारी करनी चाहिए और जो फीमेल एससी कैटेगरी में फीमेल है उसके यदि 40 प्लस मार्क्स हैं तो उनको भी Physical के लिए तैयारी करनी चाहिए। आगे देखते हैं हम एसटी कैटेगरी में मेल के लिए पचपन पॉइंट चौबीस और फीमेल के लिए उनचालीस पॉइंट नौ सात कट ऑफ रही थी 2020 में Physical के लिए। तो अब 2023 में एसटी कैटेगरी में मेल के लिए मैं आपको बताना चाहूँगा कि एसटी कैटेगरी में मेल यदि बावन प्लस मार्क्स आ रहे हैं मेल के एसटी कैटेगरी में तो उसको Physical की तैयारी करनी चाहिए, और एसटी कैटेगरी में फीमेल के यदि 40 प्लस मार्क्स हैं तो उनको Physical के लिए तैयारी करनी चाहिए। दोस्तों यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि उनचालीस पॉइंट चौवालीस मार्क्स थे और, और यहाँ पर मैंने आपको 40 बताए क्योंकि यहाँ पर कई क्वेश्चन उसमें डिलीट हुए थे, अभी भी यहाँ पर डिलीट होने की संभावना है। तो यदि डिलीट होते हैं तो ये मार्क्स उसी के अनुसार फिर घट जाएंगे। तो आप Physical की तैयारी अवश्य करें और अपना बेहतरीन समय Physical की तैयारी में दें ताकि आप सुनहरे अवसर का इंतज़ार करते रहें और उस इंतज़ार में आप सफल हो जाएं। धन्यवाद।